दोस्तों, ये है Samsung Galaxy A14 5G का तीन वेरिएंट्स। इसका जो प्राइसिंग है ये इंडिया में रिवील हो चुका है। इस हैंडसेट का जो प्राइसिंग है four G B sixty four G B variant का, वो है sixteen thousand four hundred and ninety nine rupees, लेकिन ऑफर्स के साथ में ये आपको तकरीबन फोर्टीन ट्रिपल नाइन में मिल सकता है। अब क्योंकि इसका प्राइसिंग रिवील हो चुका है, चलिए इसका परफॉर्मेंस चेक करते हैं, देखते रहिए। हैंडसेट का जो लुक एंड फील है एकदम प्रीमियम लेवल का है और ये ट्रेंडी कलर ऑप्शंस में भी अवेलेबल है। अब देखिए, जितने भी स्मार्टफोन्स जिनका जो प्राइसिंग है ये अंडर रुपीज़ ट्वेंटी थाउजेंड होता है, ये जो स्मार्टफोन्स होते हैं इनमें आपको सब कुछ तो नहीं मिलता है। अब ये जो ब्रांड्स है ये बेसिकली उस कैटेगरी के जो यूज़र्स है उनका जो यूज़र एक्सपीरियंस है उस प्राइस में किस प्रकार से बेहतर बना सकते हैं, उसके लिए कुछ सेलेक्टिव फीचर्स होते हैं उनको ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाता है। फॉर एग्जांपल ये जो Samsung Galaxy A14 5G है इसमें 5G को ज़्यादा महत्व दिया हुआ है क्योंकि 5G अब इंडिया में आ चुका है और इस स्मार्टफोन के माध्यम से काफ़ी लोग जो हैं ये 5G यूज़ करने वाले हैं। लेकिन सवाल ये आता है कि 5G से यूज़र को क्या एडवांटेज मिलने वाला है। इंपॉर्टेंट चीज़ है स्पीड। जितना ज़्यादा स्पीड होगा उतनी जल्दी जो टास्क है वो कंप्लीट होगा, मतलब कि जो यूज़र है ये ज़्यादा टास्क कर पाएगा। मैं आपको बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल देता हूँ। ये जो 4G network है इसका स्पीड है तकरीबन 25 एम बी पी एस। जिस एरिया में मैं हूँ वहाँ पर मुझे उतना स्पीड मिलता है, लेकिन 5G पर मुझे मिलता है तकरीबन 300 एम बी पी एस के ऊपर। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो डिफरेंस है कितना है। और क्योंकि मुझे इतना हाई स्पीड मिल रहा है तो नेचुरली मैं जो स्मार्टफोन है इसे ज़्यादा यूज़ करने वाला हूँ, ज़्यादा डेटा कंज्यूम करने वाला हूँ और इसके लिए 5G important है। और Samsung एक जाना माना ब्रांड है जिन्हें 5G technology के बारे में अच्छा ज्ञान है, तो उन्होंने ये जो फ़ोन बनाया हुआ है ये खास करके जो 5G experience है उसे एनहेंस करने वाला है। इसमें Exynos one double three zero processor use किया गया है, ऑक्टा कोर, और ये है गीक बेंच 5 स्कोर अच्छा है। और मैंने इस पर 5G test भी किया था, देख सकते हैं कि मुझे यहाँ पर स्पीड मिल रहा है 351 एम बी पी एस और अपलोड स्पीड भी काफ़ी बढ़िया है। अब ये जो स्पीड है ये वेरी करेगा लोकेशन टू लोकेशन, लेकिन जिस लोकेशन में मैं हूँ वहाँ पर मुझे काफ़ी बढ़िया स्पीड मिल रहा है, 5G speed. अगर आप इस हैंडसेट पर हाई एंड एप्लीकेशंस यूज़ करना चाहेंगे तो वो भी आप कर पाएंगे। ये देखिए जो गेम है ये काफ़ी बढ़िया चल रहा है यहाँ पर। वैसे जो गेम है मैं लो और वेरी हाई फ्रेम रेट में खेल रहा हूँ। चलिए इसका कैमरा चेक करते हैं। रियर साइड पर triple camera सेटअप दिया हुआ है। बीच वाला जो लेंस है वो 50 मेगापिक्सल का है और टॉप लेंस 2 मेगापिक्सल डेप्थ और बॉटम लेंस 2 मेगापिक्सल मैक्रो, और फ्रंट साइड पर 13 मेगापिक्सल का कैमरा दिया हुआ है। ये कुछ सैम्पल्स है। ये है portrait shot, skin tones, colour reproduction और बैकग्राउंड ब्लरिंग, मुझे काफ़ी अच्छा लगा। ये कुछ और रैंडम पोर्ट्रेट शॉट्स मैंने लो एंगल से शूट किया हुआ है, ये भी मुझे काफ़ी बढ़िया लगा। ये देखिए, ये है लॉन्ग शॉट और यहाँ पर मैंने अलग-अलग फिल्टर ऑप्शंस यूज़ किया है। फिल्टर्स जो हैं ये कुछ हद तक जो कलर्स है वो चेंज करते हैं, सीन को एक नया लुक देते हैं।
कुछ फिल्टर्स स्पेसिफिक सीन के साथ में अमेजिंग रिजल्ट्स आपको दे सकते हैं। ये कुछ और रैंडम शॉट्स मैंने शूट किया हुआ है। जो नाइट शॉट है ये भी अच्छा है, नॉट बैड. अगर कैमरा क्वालिटी की बात करें तो Samsung का A13 के कंपैरिजन में इसकी जो क्वालिटी है ये कुछ हद तक इम्प्रूव्ड है। ये वीडियो मैंने इसी स्मार्टफोन से शूट किया हुआ है, ये देखिए। सेल्फी कैमरा भी इसका काफ़ी अच्छा है, मैं ये शॉट लेता हूँ। अब ये जो शॉट है ये मैंने स्टूडियो लाइट में लिया हुआ है। अब ये जो स्टूडियो लाइट है मैं इसे ऑफ करने वाला हूँ और जो नॉर्मल लाइट्स हम घरों में यूज़ करते हैं उसे ऑन करता हूँ ताकि आपको अच्छा आइडिया मिल जाए कि उसमें और इसमें डिफरेंस क्या है। तो ये लीजिए, अब रूम लाइट्स ऑन है और मैं वही सेम शॉट फिर से लेने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए, तो प्राइसिंग के हिसाब से जो कैमरे की क्वालिटी है ये अबाव एवरेज कैटेगरी की है। इस हैंडसेट में साइड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया हुआ है और ये जो डिस्प्ले है ये 6.6 इंचेस का फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है, PLS LCD display है और ये 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट सपोर्ट के साथ में आता है। अब देखिए, बहुत सारे लोग ओपिनियन देते हैं कि जो हैंडसेट है इसका जो डिस्प्ले है ये AMOLED होना चाहिए क्योंकि AMOLED LCD के कंपैरिजन में अच्छा है। ऑफ कोर्स येस, लेकिन ज़्यादा करके जो यूज़र्स हैं ये एक पैरामीटर को छेड़ते नहीं हैं और वो पैरामीटर है प्राइस। और मैंने आपको ये जो वीडियो है इसके स्टार्ट में समझाया था कि जो ब्रांड्स होते हैं ये बहुत सारे जो पैरामीटर्स हैं उन्हें प्राइसिंग के हिसाब से एडजस्ट करते हैं। तो सब कुछ तो आपको फ़ोन में नहीं मिलने वाला है, लेकिन फिलहाल इसमें जो भी फीचर्स दिया हुआ है काफ़ी बढ़िया है। नॉर्मल यूसेज के लिए भी, गेमिंग यूज़ के लिए भी, प्लस हाई स्पीड सर्फिंग के लिए विथ 5G। RAM और रोम का कॉम्बिनेशन भी काफ़ी अच्छा है, four G B, sixty four G B, six G B, one twenty eight G B और eight G B, one twenty eight G B options में ये अवेलेबल होगा। इसमें 5000 mAh की बैटरी है और आपको आसानी से अप टू टू डेज़ का बैटरी लाइफ मिल सकता है। अब बहुत कुछ आपके यूसेज पैटर्न पर भी डिपेंड करने वाला है। सिक्योरिटी की बात करें तो ये जो स्मार्टफोन्स है Samsung के, ये काफ़ी सिक्योर भी है। Microphone as well as camera, जब कभी कोई एप्लीकेशन यूज़ करता है तो आपको नोटिफिकेशन ऊपर मिल जाएगा। ये वन you आई 5.0 रन कर रहा है आउट ऑफ द बॉक्स और यहाँ पर आपको टू इयर्स का ओ एस अपडेट्स और फोर इयर्स का सिक्योरिटी अपग्रेड्स मिलता रहेगा। आज की तारीख में ज़्यादा करके लोग आफ्टर सेल्स सपोर्ट जो है इसे भी इंपॉर्टेंस देते हैं और Samsung के जो आफ्टर सेल्स सपोर्ट्स हैं ये भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो ये एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है, खास करके अगर आप 5G की तरफ जाना चाहते हैं। आपको बढ़िया स्पीड इस पर मिलने वाला है, परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा है, कैमरे की जो क्वालिटी है ये भी अबाव एवरेज कैटेगरी की है और जो बैटरी परफॉर्मेंस है ये भी काफ़ी अच्छा है। इसे आप वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट कह सकते हैं। फिलहाल ये एक्साइटिंग ऑफर्स के साथ में अवेलेबल है। ऑफर्स के बारे में जानकारी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और लिंक भी दिया हुआ है जहां से आप ये जो Samsung Galaxy A14 5G smartphone है इसे खरीद पाएंगे। देखते रहिए।